कॉप्टर में CRPF के एक अफसर थे, वो मुझे बता रहे थे कि उनके आलाके में 17 साल की उमर से बच्चे दौड़ लगाना शुरू करते थे, मैनद करना शुरू करते थे कि हम सेना में भरती होगे, सेना में भरती होंगे भरती होने के बाद सेना में नौकरी करने के बाद भी जब घर आएंगे हम अपने माता पिता की देखबाल कर पाएंगे उनके दिल में देश भक्ती की भावना है दिल में ये भावना थी कि हम अपने देश के लिए अपनी जान देने के लिए तैयार हैं मैंने खुद अपनी आखों से भी देखा उत्तर प्रदेश में धीरत शाय तुम थे उस समय मेरे साथ कि रात के तीन चार बजे जब अंधेरा चाया हुआ है सूरज युगा नहीं है नौ जवान बच्चे जिनकी अभी उमर भी नहीं है भरती होने के लिए दौर लगा रहे हैं मैंने पूछा क्या कर रहे हो दौर लगा रहे हैं दीदी सेना में भरती होना है मोदी जी ने क्या कि उन उमीदों को उन आशाओं को क्या हुआ मोदीची ने तोड़ डाला अगनी वीर जैसी स्कीम लाए अब मुंबई में हम यात्रा कर रहे थे एक लड़का आया वही कुछ 21 साल का होगा यह हो सकता है उससे भी कम में रो रहा था कह रहा था दीदी दो बार मेरा नाम सूची में आ गया है दो बार लेकिन मेरा हम्मत नहीं हो रही है पाँच सालों के लिए मैं क्या करूंगा जाकर वापस आके क्या होगा तो मैंने कह पे माता पिता क्या कहते है कआ पिताजी कह रहें कि मत जब्हुश। how much work यह जो अगणिवी स्कीम है, इसकी वज़े से हम सेना में जाना ही नहीं चाहरे हैं, चाहे हमने कितना परिश्रम किया हो, इन कितनी महनत की हो, हम जाना नहीं चाहरे हैं, रोजगार पैदा करने के जितने माधियम थे वो लगभग बंद हो गए हैं, ये छोटे कारोबार, छोटे बिजनस, छोटी दुकाने, जैसे छोटे छोटे व्यापारी बनाते हैं, उससे रोजगार मिलता है, मैंने खेती किसानी की बात की, खेती किसानी से रोजगार मिलता थ चोटे कारोबार की कमर तोड़ दी GST लाए नोट बंदी लाए अब बताईए नोट बंदी में आपको खड़ा कर दिया कतार में ठीक है अब तो 8 साल पुरानी बात है ये तो भूल भी गए होंगे आप क्योंकि आपने देश भक्ती की भावना से काम किया जब आपको कहा गया कि काला धन आ रहा है तो आपने कहा चलो मैं भी अपने देश के लिए जितने पैसे है मेरे पास मैं ले जाता हूं बैंक में बदलने मेरी बेहने बैठी है मेरी एक बच्चों की अध्यापिका थी उन्होंने मुझे मुझे बताया कि उनकी माता जी 85 साल की माता जी ने कुछ पैसे एकठे करके अपने पलंके नीचे रखे हुए थे और वो कह रही थी कि उस समय की बात बता रही हूं मैं जब नोट बंदी हुई तो उन्होंने मुझे का कि सोचे कि मुझे भी नहीं मालुम तो मैंने थोड़ा-थोड़ा हमेशा कभी-कभी मौका मिला तो इकठा कर लिए वो सारे पैसे नोट बंदी के समय आपने लोटाए लोटाए की नहीं आपने लोटाए आप से मांगे गए मौदी जी ने खुद कहा देश भक्ती के लिए काला धन आएगा फिर क्या हुआ आठ साल बाद काले धन की सूची निकल आई निकल आई कि किसने कितनी चंदा ली यह लोग कहते हैं कि कम से कम इनका जवाब देखिए कि कम से कम सूची तो है पहले पता नहीं चलता था कि राजनितिक दल किस से चंदा ले रहे अब सूची तो है लेकिन सूची में देखिए जड़ा पढ़ लीजिए जागरुक बन जाईए पढ़ लीजिए उस सूची को उसमें कितने नाम है आप जैसे मैंने कहा कोविड के वैक्सीन पुल के ठेको वालों के जिनोंने सडके बनाई है उनको जिनको ठेका दिया उससे चंदा लिया आपको याद है वो कविता जो बच्पन में सुनाई जाती थी हमें चंदा मामा दूर के याद है वही चंदा मामा दूर के खूब खाये पूर के खुद सोनी के थाली में खाए और जनता को टूटी हुई प्याली में खिलाया यही हो रहा है आपके साथ आज और यहाँ चुनावी मंच है उस पे इस वजे से मैं नहीं कह रही हूँ कि मैं चुनावी मंच पे खड़ी हुई हूँ और मैं चाहती हूँ कि आप वोट दो मुझे सचमुच दुख होता है सचमुच दुख होता है देख के कि इस देश में आज क्या हो रहा है आपके पूरवजों की तरह मेरे पूरवजों ने भी जान दिया है इस देश के लिए मैंने भी शहादत देखी है अपने पिता की, अपनी दादी जी की आज जीवन उन्होंने आपके लिए काम किया, सेवा के भावना उनके दिल में थी ये जो हमारी पुरानी परंपरा है, हमारी हिंदु धर्म की परंपरा है हम किसको पूझते हैं, बताइए, हमने भगवान राम को पूझा, क्या भगवान राम के पास सत्ता थी, इसलिए हमने पूझा आज तक हम उनको पूझते हैं क्यों, क्योंकि उनके पास सत्ता थी, उनके पास सत्ता नहीं थी क्योंकि हम उनको इसलिए पूझते हैं क्योंकि एक नैतिक आधार डाला उन्होंने नैतिकता थी, जनता के प्रती श्रद्धा थी, सेवा थी, तपस्या थी इसलिए पूझा हमने, इसलिए आज तक हम उनको पूझते हैं कि हमारे जितने भी महापुर्ष रहे हैं जितने भी बगवान रहे हैं उन्होंने क्या किया सत्ता को त्यागा हमने सत्ता को कभी नहीं पूजा ये हमारा धर्म कभी नहीं रहा है चाहे बगवान राम को देखिए चाहे मा भारत को पढ़िए क्या पांड़मों के पास सत्ता थ नहीं थी सत्ता, हमेशा हमारी श्रद्धा इस देश में हमारे धर्म ने सिखाया, उसके प्रती रही है, जिसने सेवा भाव से, आदर से, जनता की सेवा की है, हमेशा महात्मा गांधी जी को देखिए, तो ये एक भावना होती है, और हम इस भावना को अपने नेताओं में ढूंडते हैं, और हो सकता है, कि आपने शुरू में यही भावना देख कर, या सोच के कि ये भावना है मोदी जी के दिल में भी, उनको आपने आगे बढ़ाया, लेकिन आज परिस्थितियों को देखिए ना क्या हो रहा है, सत्ता के लिए सब कुछ कर रहे हैं, सरकारे तोड़ देते हैं, पूरा देश देख रहा है, पूरा देश देख रहा है कि पैसों के बल पर तूट रही है सरकार, कि विधायकों को सौ सौ क्रोड रुपे दिये जा रहे हैं सरकार को तूटने के लिए, सरक के πरती श्रद्धा कहा है है आप सब से रहए लेकिर काम करा रहे हैं जो चंढ़ नहीं दे रहा है उस पर एजbnत sudah ए रहे हैं चंदा देता है तो एजंशी का कामपंद क्या यही ननहोचत्पा ऱूड़ रहे हैं आप अपने नेताओं में क्या आप अंधे हो गया है कि चलिए करने दीजिये जो कर रहे हैं मोदी जी कर रहे हैं सही कर रहे हैं कुछ भी करें गलत बात है इससे नुकसान आपका हो रहा है मोदी जी का नुकसान नहीं हो रहा है भाजयप्रा के बड़े-बड़े मंत्रियों का नुकसान नहीं हो रहा है मैं तो इतना कहूंगी कि ह यह में लोगों का भी नुक्सान नहीं हो रहा है.. क्योंकि आपकी क्रिपा से हैं.. आपने हम सबको इतना दिया है.. कि हमारे भविष्ट तो सुरक्षित है.. आपने दिया है.. लेकिन आपका भविष्यним द tract ब्रखाम कहँ है.. काम कौन कर रहा है आज ये बताईए क्योंकि मुझे तो नहीं दिख रहा न रोजगार बन रहे हैं महिंगाई बढ़ती चली जा रही है ना किसानों की कोई मदद है श्रमिक सबसे शोषित है यहाँ पे आप खड़े हैं पुलिस के अधिकारी खड़े हैं पेंशन का क्या आपको पेंशन क्यों नहीं मिल सकता जहां जहां कॉंग्रेस के प्रदेश सरकार हैं आपको पेंशन पुराना मिल रहा है लेकिन भाजपा की सरकारें क्यों नहीं दे रही हैं आपको पेंशन आपके प्रती कोई श्रद्धा नहीं है सैनिकों के प्रती कोई श्रद्धा नही है जो सीमा पे खड़े होकर हमारी रक्षा कर रहा है जान देने के लिए तयार है उसको अगनी वीर पकड़ा दिया आपने और अधानी जी को देश के सारे हवाई अदे देश के सारे बंदरगा उनकी शादियां देखी है आपने एक बड़े अध्योग पती की अभी बेटे की शादी हुई आप समने देखा देखा ना कहीं कुछ आ रहा है कि कितने बड़े गहने हैं कहीं लाखों या क्रोड़ों के कपड़े हैं तो कहीं कुछ कहीं कुछ किसान कैसे शादी कराता है अपनी बेटी का मैं आप से पूछ रही हूँ कैसे शादी कराते हो आज जो माहौल इस देश में कैसे शादी कराते हो कर्ज लेते हो कि नहीं लेना पड़ता है ना तो ये परिस्थितियां है ये संघर्ष है आपका इस संघर्ष को आप नहीं पहचानोंगे तो सरकार कभी नहीं पहचाने भी ये असलियत है आज इस देश की कि ये इस देश का गरीब और गरीब होते चले जा रहा है और जो बड़े-बड़े गिने-चुने उद्योगपती हैं जो इनके मित्र हैं वो आगे बढ़ते चले जा रहे हैं उनको पूरी देश की संपत्ती दी जा रही है तो जब आपकी पुरानी पुरंपरंपरा है आपकी धार्मिक परंपरा है सामाजिक परंपरा है कि आप अपने नेताओं में सेवा भाव ढूंडें आपके प्रतिश रद्धा ढूंडें और मांगें तो आज क्या हो गया है आज आप सब कुछ देख के चुप क्यूं है आप क्यूं कह रहें कि यह सब ठीक है खरीदें दीजिए ने सरकार चंदा लेने दीजिए गलत लोगों से चाहे हमारे लिए रोजगार बनाएं ना बनाएं महंगाई बढ़ती जाए सब कुछ होता जाए हमें कोई बात नहीं करने दीजिए MSP मिले ना मिले क्यूं मान लिया है आपने ये कि अब ऐसा ही चलेगा इस तिती को बदलने की शक्ति आपके हातों में है सबसे बड़ी शक्ति लोकतंत्र ने महात्मा गांधी के अंदोलन ने आपको दिया आपके पूरवजों के अंदोलन ने आपको आजादी दी आजादी इसलिए दी क्योंकि आपके हात में वोट का अधिकार मिले और आप आखे मूंद करके जाके पूलिंग में वोट दे देंगे अपना किसका नुकसान होगा आपका नुकसान होगा मैं सिर्फ इतना कहने आई हूँ आपसे जगरुप बन जाएए इस वोट में आपके अगले पाँच सालों का भविश्य है यह जो लड़के खड़े हुए यहां तुम्हारा भविश्य है तुम अपना भविश्य बनाना चाहते हो अपने लिए रोजगार चाहते हो तो सही वोट डालो पता करो कि कौन सा राजनितिक दल क्या कह रहा है सुनो ध्यान से उनकी बाते है कोई मास मचली की बात कर रहा है करने दो उसे उसे वोट मत दो अपना कोई आपके धर्म की बात इसलिए कर दो अपना